दोहजार चोविस में किस ग्रहन का लगेगा सूतक काल? नए साल में कितने ग्रहन? आईए चानते हैं नए साल दोहजार चोविस में दो सूरी ग्रहन और दो चंदर ग्रहन लगेंगे जब चंदरमा प्रत्वी और सूरी के बीच से गुजरता है तो इस सितिती में सूरच की रोशनी धर्ती पर नहीं पहुच बाती इस घटना को सूर्य ग्रेहन कहा जाता है वही जब चंढडर मा प्रत्वी और सूर्य एक सीधी रेखा में आ जाते हैं तो इस दोरान सूर्य का प्रकाश प्रत्वी पर पड़ता है लेकिन चंद्रमा पर नहीं पड़ता इस घटना को ही चंद्रग्रहन कहते हैं हिंदु धर्म में इस भुगोली ये घटना का बड़ा महत्व है ग्रहन के दोरान शुपकारियों की मना ही होती है 2024 में किस ग्रहन का लगी गासू तक कार नए साल में चार ग्रहन कब-कब यहां जाने चंद्रग्रहन ग्रहन के द्रश्यमान नहीं रहेंगे उनका सूततक कान इनका सूततक कार्ण को भारत वर्ष में नहीं माना जाएगा विदेशों में यह घटन माना जाएगा ग्रण कार्ण में देवताव का पूजन आदी बात दी होता है पर उसम भारत में ना दिखाई पढ़ने के कारण इनका प्रभाव भारत में नहीं पढ़ेगा तो भारत में निर्ण में मरवान का पूजन आदी कार्ण चलता रहेगा इसने यहां पर सुकत कार्जी दे आपी नहीं माना गए है। यहां दी गई जानकारी जोतिश के अनुसार है, News 18 इसकी पुस्टी नहीं करता है। Local 18 उज्जेन से शुबम मर्मट की रिपोर्ट कि अनुस्टी नहीं करता है। कि अनुस्टी नहीं करता है।